नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त Vijay Vidrohi। आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया और अगले सात आठ मिनट तक मैं आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूंगा। बड़ा सवाल है, क्या BJP को विकास के नारे पर यकीन नहीं रहा? क्या BJP को सबका साथ सबका विश्वास नारे से विश्वास उठ गया है? ये बात हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि दो बातें एक साथ हुई हैं। कर्नाटक में BJP के प्रदेश अध्यक्ष हैं नलिन कटील, उन्होंने कहा है कि साहब आप लोग BJP के कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कह रहे हैं कि आप लोग गटर की, नाले की, सड़क की, छोटे-छोटे बुनियादी मुद्दों की चिंता मत कीजिए, इनकी बात मत कीजिए, लव जिहाद खत्म करना है इसकी बात कीजिए। लोगों को समझाइए कि लव जिहाद, अगर अपने बच्चों का भविष्य सुधारना चाहते हैं तो लव जिहाद के खिलाफ संघर्ष करना पड़ेगा, लव जिहाद को खत्म करना पड़ेगा। सड़क, बिजली, पानी, नाला, सड़क, गंदगी, सीवरेज, ये सब छोड़ दीजिए। दूसरा, देश के गृह मंत्री अमित शाह ने राहुल बाबा को कान खोलकर सुनने के लिए कहा और एक बात कही कि देखिए 1 जनवरी से दो, 2024, यानी 1 जनवरी 2024 से राम मंदिर शुरू हो जाएगा, राम मंदिर के दर्शन शुरू हो जाएंगे रामलला के, यानी राम मंदिर का निर्माण हो जाएगा। तो तारीख की घोषणा की। देश के गृह मंत्रालय का काम क्या है? देश की कानून व्यवस्था की बात करना या राम मंदिर के तारीख की घोषणा करना? क्या राम मंदिर के लिए जो न्यास बना हुआ है, ट्रस्ट बना हुआ है, जो राम मंदिर का निर्माण कर रहा है, उन्होंने अमित शाह को इसके लिए अधिकृत किया? या फिर अमित शाह ने इसलिए कहा क्योंकि कुछ दिन पहले ही राम मंदिर आंदोलन से जुड़े हुए एक बहुत बड़े आचार्य सत्यव्रत और उसके बाद चंपत राय जो विश्व हिंदू परिषद से जुड़े हुए हैं, संघ से भी जुड़े हुए हैं, और राम मंदिर न्यास के एक अन्य बड़े पदाधिकारी ने rahul gandhi की Bharat jodo yatra का समर्थन किया। ना केवल समर्थन किया, उनकी तारीफ की, यात्रा की जरूरत बताई, बल्कि साथ-साथ राम जी का आशीर्वाद भी दे दिया rahul gandhi को कि राम जी का आशीर्वाद है, राम जी आपके साथ है, हम भले ही आपके साथ यात्रा में नहीं चल रहे। तो इससे क्या BJP को लगने लगा है कि जो राम जी उनके थे, उनका एकाधिकार था, जिनके आधार पर उनको वोट लेना है, तो ये श्रेय कुछ कुछ बट क्यों रहा है? rahul gandhi को क्यों बीच में इन्वॉल्व किया जा रहा है? आपको ध्यान होगा कि सलमान खुर्शीद ने rahul gandhi की तुलना राम जी से कर दी थी तो बड़ा शोर मचाया था, गोदी मीडिया बढ़ चढ़कर इसका विरोध कर रहा था। तब गोदी मीडिया ये भूल गया था कि BJP के नेता भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तुलना ऐसे ही ईश्वरीय अवतार से कर चुके हैं। खैर, बात करते हैं अमित शाह की।
आखिर अमित शाह को यह क्यों कहना पड़ा? क्या अमित शाह को Bharat jodo yatra का डर सताने लगा है? क्या उत्तर प्रदेश में जिस ढंग से आरएलडी ने Bharat jodo yatra का समर्थन किया, जिस ढंग से मायावती से लेकर akhilesh yadav ने Bharat jodo yatra की जरूरत, उसके उद्देश्य की सराहना की, तो क्या अमित शाह को ये डर सता रहा है कि कुछ पक रहा है और ये चारों एक हो गए, यानी जयंत चौधरी, akhilesh yadav, मायावती और राहुल गांधी एक हो गए, तो बीजेपी को जो 80 में से 62 सीटें लोकसभा की मिली थी उतनी सीटें नहीं मिल पाएंगी, तो एक और राज्य में सीटों की कमी हो जाएगी। उत्तराखंड में कमी होगी, हिमाचल में कमी होगी, पंजाब में कमी होगी, राजस्थान में इक्का दुक्का, गुजरात में इक्का दुक्का, मध्य प्रदेश में इक्का दुक्का, छत्तीसगढ़ में इक्का दुक्का, लेकिन बिहार में ठीक ठाक सीटों की कमी की आशंका, पश्चिम बंगाल में ठीक ठाक सीटों की कमी की आशंका, बिहार में नीतीश के बाहर निकलने से गठबंधन के और महागठबंधन में शामिल होने से, महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे के बाहर निकलने से और शरद पवार और कांग्रेस के साथ आने से, वहां भी सीटों की संख्या में कमी आने का खतरा क्या बीजेपी को सता रहा है। बीजेपी ने अभी हाल ही में जो 140 सीटें थी, जो वो मुश्किल सीटें थी, यानी असंभव टाइप सीटें थी, उनकी संख्या 160 की, कुछ लोग कह रहे हैं कि इनकी सीटों की संख्या 204 हो गई है। तो उत्तर भारत में काउ बेल्ट में बीजेपी को लगता है कि सीटों की कमी होगी, जिसकी भरपाई दक्षिण भारत से भी नहीं हो पा रही। दक्षिण भारत में कुल मिलाकर 130 सीटें हैं, जिसमें से पचास उनतीस सीटें बीजेपी ने जीती थी। उस 29 में से भी 25 सीटें अकेले कर्नाटक की 28 में से जीती थी। बाकी तमिलनाडु में शून्य, तेलंगाना में 4, आंध्र प्रदेश में शून्य, केरल में शून्य। कुल मिलाकर 923 विधायक हैं, जिसमें से 123 के आसपास या 100, उससे भी कुछ कम, 135 शायद, ये बीजेपी के पास है। और इसीलिए कर्नाटक के जो बीजेपी के नेता हैं वो कह रहे हैं कि गटर की बात मत करो, सड़क की बात मत करो, लव जिहाद की बात करो। हिजाब का आंदोलन चलता रहा, फिर इसके साथ साथ दूसरे आंदोलन चलते रहे, हलाल को लेकर आंदोलन चलता रहा। आपको ध्यान होगा, बड़ा दिलचस्प चीज़ है, एक चीज़ आप गौर कीजिएगा, एक राज्य में चुनाव हो रहा है तो दूसरे राज्य में हिंदुत्व की बातें भड़काना, उकसाना, हिंदू मुसलमान करना शुरू कर दो, ताकि उसका इनडायरेक्ट फायदा उस राज्य में हो जाए जहां चुनाव हो रहा है। उत्तर प्रदेश में जब चुनाव हो रहे थे तो कर्नाटक में हिजाब का मुद्दा जानबूझकर उठाया गया ताकि उसका असर उत्तर प्रदेश के चुनाव पर हो। अब चूंकि कर्नाटक में चुनाव हो रहे हैं तो उत्तर प्रदेश में भी नए सिरे से राम मंदिर की तारीख की घोषणा करके, राम मंदिर की बात करके, राम जी हमारे हैं, इस तरह की बात करके उत्तर कर्नाटक के चुनाव को प्रभावित करने की कोशिश हो रही है। तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश यानी बनारस का एक महासंगम का भी एक कार्यक्रम इसी नज़रिए से हम कह सकते हैं कि किया गया।
तो क्या बीजेपी को लग रहा है कि उत्तर भारत में तो स्थिति ठीक नहीं है तो दक्षिण भारत पर जोर दिया जाए, लेकिन दक्षिण भारत पर भी कामयाबी हासिल हो ऐसा बड़ा मुश्किल है। कर्नाटक में विधानसभा चुनाव बचा ले बीजेपी तो बहुत बड़ी बात होगी। बहुत लाले पड़ रहे हैं उन्हें, कांग्रेस वहां बड़ी मजबूत दिखाई दे रही है और बीजेपी अपनी गलतियों से मारी जा रही है। भ्रष्टाचार, पे सीएम, 40% कमीशन और लच्चर प्रशासन रहा। और दूसरी बात है कि दक्षिण भारत में बीजेपी को हिंदुओं की पार्टी के रूप में जाना जाता रहा है, तो बहुत अच्छी नज़र से वहां की जनता देखती नहीं है। और बीजेपी ने भी गलती की कि पश्चिम बंगाल जैसी गलती करती रही कि तृणमूल कांग्रेस से लोग तोड़ लो, कांग्रेस से तोड़ लो, वाम मोर्चे से तोड़ लो, अपने साथ शामिल कर लो और प्रमुख क्षेत्रीय पार्टी को चुनौती देने की कोशिश करो। तो तेलंगाना में ये कोशिश बीजेपी कांग्रेस को तोड़कर कर रही, करती हुई नजर आ रही थी। अब कह रहे हैं लोग कि थोड़ी स्ट्रेटजी बदली है, इससे काम नहीं चलने वाला। तो क्या दूसरी जो स्ट्रेटजी बदली है कि आईआईडीएमके कमज़ोर हुआ है, चंद्रबाबू नायडू के साथ आंध्र प्रदेश में नहीं जाना है, खुद का फ्रंट खड़ा करना है, जिसमें पवन कल्याण जो कि एक स्थानीय अभिनेता है तेलुगु भाषा के फिल्मों के, उनके पार्टी के साथ गठबंधन बना के रखना है। तो क्या इस स्ट्रेटजी पर केरल में ईसाइयों को बीजेपी साथ ले रही है, ईसाइयों का विश्वास जीतने की कोशिश कर रही है? अब वो हिंदुत्व थोप नहीं रही, तमाम मंदिर, दलितों के भी मंदिर, दूसरे मंदिर, उनके जीर्णोद्धार की बात कर रही है दक्षिण भारत में। इसमें बीजेपी कितनी कामयाब हो पाएगी ये देखना दिलचस्प रहेगा। कुछ लोग कह रहे हैं कि हिंदुत्व का सिक्का अगर उत्तर प्रदेश में और उत्तर भारत के राज्यों में जाति के सामने अगर नहीं चला तो बीजेपी भारी मुश्किल में आ जाएगी। जाति धर्म को तोड़ती है, ये बात अपनी जगह सही है, लेकिन धर्म भी जाति को तोड़ देता है। पिछले चुनाव में, लोकसभा चुनाव में धर्म ने जाति को तोड़ दिया था तो बीजेपी 302 के पार चली गई थी। बिहार में जब 2015 का विधानसभा चुनाव हुआ था तो जाति ने धर्म को तोड़ दिया था और महागठबंधन उस समय नीतीश कुमार और लालू साथ साथ आए थे, दो तिहाई बहुमत यानी करीब करीब 170 सीटें के आसपास उन्होंने हासिल कर ली थी। इस बार बीजेपी का जादू चलेगा नहीं चलेगा? अब कुछ लोग कह रहे हैं कि जब राम मंदिर का आंदोलन चल रहा था तब तक तो ठीक था, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट के आदेश से ही ये चीजें आई हैं और इसमें बीजेपी का या मोदी जी का या अमित शाह जी का या जेपी नड्डा का या योगी जी का कोई रोल नहीं है, इसको जनता समझ रही है। तो ये जो हांडी है एक बार और चढ़ेगी, ये कहना भी आज की तारीख में मुश्किल नजर आ रहा है। तो ये दो बड़े बयान थे, मुझे लगा कि इसकी विवेचना कुछ आपके साथ मिलकर करनी चाहिए। शुक्रिया आपको सबका मेरा ये वीडियो देखने के लिए। अगर ये वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, जो घंटी जैसी आकृति है बेल आइकन उसे भी दबा दीजिए ताकि अगला वीडियो आए तो आपको तत्काल जानकारी हो जाए।
और एट द रेट विद्रोही सेवन मेरा ट्विटर हैंडल है। फेसबुक पर भी Vijay Vidrohi पेज मेरा है, इसे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और आपके राय की, आपके सुझाव का मुझे इंतज़ार रहता है, आज भी इंतज़ार रहेगा। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।